बोलो श्री गोवर्धन नाथ की जय, श्री विठलेश राय की जय, बोलो श्री गिरिराज धरण की जय, बोलो श्याम सुंदर श्री यमुने महारानी की जय, बोलो श्रीमद् वल्लभाधीश की जय, बोलो श्री गुसाई जी परम दयाल की जय, शिक्षा सागर श्री हरिराय महाप्रभु की जय, बोलो चौरासी वैष्णव की जय। जय श्री कृष्ण। पांचवें वैष्णव रजो क्षत्राणी वार्ता प्रसंग एक। अब श्री महाप्रभु के सेवक रजो क्षत्राणी तिनकी वार्ता को भाव कहत हैं। भाव प्रकाश। सो रजो क्षत्राणी लीला में ललिता जी की सखी है। इनको नाम रति कला है। रति जो प्रीति ताकि कला अथवा रति जो विहार ताकि कला, जो जिनको श्री ठाकुर जी श्री स्वामिनी जी को विहार सिद्ध हो, यही भाव में मगन है और जानत ही नाही। श्री स्वामिनी जी के लिए नाना प्रकार की सामग्री करनी, निकुंजादिक में रात्रि को दूधादिक अरोगावनो, यह ललिता जी की सेवा है। ताते यहाँ हूँ रजो को यह नेम जो रात्र की सामग्री नित्य नेम सो श्री आचार्य जी को अरोगावनो। सो लीला में रति कला को बहुत ताप हतो, सो श्री स्वामिनी जी को परोसे, ऐसो भाग्य मेरो कब होए, काहे ते जो अरोगावनो सो ललिता की सेवा है, सो कैसे मिले। ललिता जी तो अत्यंत प्रिय मध्या जी हैं, सगरी लीला की सिद्धि करता, सो ताप रति कला के हृदय को है। सो अब श्री आचार्य जी श्री स्वामिनी जी मनोरथ पूर्ण करे, ताप मिटाए। काहे ते नारायण दास ब्रह्मचारी ब्राह्मण हते, तिनकी करी खीरी श्री गोकुल चंद्रमा जी खीर लेवे को श्री आचार्य जी सो कहे। तब श्री आचार्य जी कहे पाक कैसे लियो जाई, पाछे श्री गोकुल चंद्रमा जी के ग्रंथ वाक्य ते लिए। और यहाँ रजो क्षत्राणी हती, ताकि अनसखड़ी आप नित्य नेम सो लेते। सो लीला संबंध को भाव विचारी के तथा रजो एकांगी अनन्य भक्त के बस होई के सो प्रेम के भरते मर्यादा छूटी जाए, या में रजो को प्रेम जताए। रजो के प्रेम ते मर्यादा स्वरूप को तिरोधान होई, जातो लीला रस में मगन होई सामग्री अंगीकार करे।
Varta Prasang - 1। सो रजो नित्य पकवान सामग्री करी रात्र को ले आवती, सो श्री आचार्य जी महाप्रभुन आरोगते, वाके नेम हतो। सो एक दिन लक्ष्मण भट्ट जी को श्राद्ध दिन हतो, सो श्री आचार्य जी ने ब्राह्मण भोजन को बुलाए हते। तहाँ धृत थोरो सो चाहियत हतो। तब श्री आचार्य जी ने एक वैष्णव सो कह्यो जो रजो के यहाँ ते धृत ले आवो। सो एक वैष्णव जाई के रजो सो कह्यो जो श्री आचार्य जी ने धृत मंगायो है। तब रजो ने वह वैष्णव सो कह्यो जो धृत काहे को मंगायो है। तब वह वैष्णव ने कह्यो सो लक्ष्मण भट्ट जी को श्राद्ध दिन आज है, सो ब्राह्मण भोजन को बुलाए हैं, तहाँ धृत घटियो है, सो ताते मंगायो है। तब रजो ने कह्यो जो धृत मेरे नाही है, जाए कहियो। तब वैष्णव फिरी आयो और श्री आचार्य जी सो कह्यो जो महाराज रजो के घर धृत नाही है। तब श्री आचार्य जी कहे जो एक बार तू फेरी जा, खीजी के कहियो जो धृत दे। तब वह वैष्णव फेरी आयो, रजो सो कहियो जो श्री आचार्य जी खीजत हैं ताते घी देऊ। तोहू रजो ने धृत दीनो नाही, कहियो मेरे धृत नाही है, कहाँ ते देऊं। तब वैष्णव फिरी आए श्री आचार्य जी सो कहियो जो महाराज रजो धृत नाही देत। पाछे और ठोर ते घी मंगाई काम चलायो। पाछे रात्र भई। तब रजो सामग्री सिद्ध करी श्री आचार्य जी के पास आई। तब श्री आचार्य जी पीठी दे के बैठे। तब रजो ने कहियो जो महाराज जीव तो दोष ते भरियो है, अपराध कहा जो आप दर्शन नहीं देत। तब श्री आचार्य जी ने कहो जो आज लक्ष्मण भट्ट जी को श्राद्ध हतो, सो तेने धृत क्यों नाही दीनो। तब रजो ने कही मेरे घी नाही हतो। तब श्री आचार्य जी ने कही सामग्री कहाँ ते करी लाई। तब रजो ने कही महाराज आपू के घर में हूँ घी हतो क्यों नहीं लिए। तब श्री आचार्य जी कहे उहु तो श्री ठाकुर जी को हतो, वामे ते कैसे लियो जाई। तब रजो ने कहो मेरे घर में कौन है, श्री ठाकुर जी ते अधिक आपको स्वरूप है, सो आपकी लीला संबंधी सामग्री में ते श्राद्ध में कैसे देऊं। और मैं लक्ष्मण भट्ट की लोंडी नहीं हूँ, मैं तो आपकी लोंडी हूँ। आप मेरी परीक्षा लेन अर्थ घी मंगायो, सो पहले वैष्णव पठायो, तब तो लौकिक आवेश सो घी घटियो। तब आपू कहे रजो सो ले आओ, यह लौकिक प्रवाह आज्ञा जानी के मैंने घी ना, की नाही करी। सो पाछे आपू यह मन में विचारे जो श्राद्ध के लिए ब्राह्मण भोजन में वेगे चाहिए। फेरी जो हु वैष्णव आई के कहो जो खीजी के कहे घी देहु, तब मैं मर्यादा जानी जो पुष्टि कार्य में क्रोध को प्रायोजन है नहीं, काहे ते भाव ही सो सगरी वस्तु सिद्ध है, और मर्यादा में तो वे ही वस्तु बिना कर्म को नाश होई, वस्तु ते पूर्णता है, ताते वस्तु के लिए क्रोध है।
जो यह वस्तु आवश्यक चाहिए, ताते मर्यादा की आज्ञा हूँ नाही माने और मर्यादा के कार्यार्थ घी हूँ नाही दियो। पाछे तीसरे पुष्टि हूँ के आवेश ते मांगते तो मैं घी देती और आपको घी मंगवानो हतो। तो इतनो उहु वैष्णव सो कही देते जो रजो सो कहियो तेरे पुष्टि धर्म में हानि नाही है, घी दीजो, तो मैं काहे को फेरती। और महाराज जानी बूझी के कुआं में कैसे परूं, आपू की कृपा ते इतनो ज्ञान भयो तब मैं घी नाही दियो। आपू तो बुद्धि प्रेरक हो, मेरे हृदय में बैठी के घी देवे की नाही कहे, वहाँ के घी मंगाए। सो मैं बिना मोल की दासी हूँ, आपू कृपा करिए। भाव प्रकाश। याही ते शिक्षा पत्र में कह्यो है, श्री ठाकुर जी की आज्ञा तीन प्रकार की है। लौकिक आज्ञा प्रवाह से प्रवाह से के करण अर्थ, ताही ते श्री भागवत में लौकिक आदि कार्य यह तीन ही वर्णन है। अलौकिक कार्य में श्री ठाकुर जी को आश्रय और भगवदीय को संग, वैदिक कार्य में तीर्थ देव पूजा कर्मादि, लौकिक में कुटुंब पालनो, खान पान शरीर को सुख, सो तीनों फल हु न्यारे न्यारे कहे हैं। लौकिक ते संसार, वैदिक ते स्वर्गादिक, लौकिक ते भगवत प्राप्ति, या प्रकार के भेद सो घी नहीं दियो। तब श्री आचार्य जी प्रसन्न होई के दर्शन दिए। तब रजो ने सामग्री श्री आचार्य जी के आगे रखी और कहो जो अरोगो। तब श्री आचार्य जी ने रजो सो कहो जो आजू श्राद्ध दिन है, सो दूसरी बेर लेनो नाही। तब रजो ने कहो जो महाराज घर की होई सो लोगन के मर्यादा के लिए मती लेहू, यह तो लियो चाहिए। भाव प्रकाश। ताको अर्थ यह जो लीला के भाव सो अपने निज स्वरूप सो आरोगे, अब मर्यादा के आवेश कहाँ राखो, राखोगे। लीला के आवेश में मन दीजिए, भक्तन को मनोरथ पूर्ण करो। इतनो सुनत ही आप में पुष्टि लीला को आवेश है गयो, मर्यादा की आज्ञा सब जात रही। सामग्री अरोगे जैसे परमानंद जी गाए, हरि तेरी लीला की सुधि आवे। इतनो सुनत ही तीन दिन लो शरीर को अनुसंधान न रह्यो, ऐसे लीला में आवेश होई रजो को मनोरथ पूर्ण किए, ताते रजो एकांकी भगवदीय है। तब रजो के आग्रह ते श्री आचार्य जी ताहू दिन सामग्री अरोगे। सो वह रजो शत्राणी श्री आचार्य जी महाप्रभु की ऐसी कृपा पात्र भगवदीय थी, ताते इनकी varta को पार नहीं, सो कहाँ ताही कहिए।
गोवर्धन की रहिए तड़ेटी श्री गोवर्धन की रहिए। नित्य प्रति मदन गोपाल लाल के चरण कमल चित लइए तड़ेटी श्री गोवर्धन की रहिए। तन पुलकित व्रज रज में लोटत गोविंद कुंड में नहीं। रसिक प्रीतम हित चित की बातें श्री गिरिधारी जी सो कहिए। तड़ेटी श्री गोवर्धन की रहिए।
जय श्री कृष्ण।